laila majnu की कहानी। laila majnu की कहानी एक प्रसिद्ध prem katha है जो सदियों से कहानियों, कविताओं और फिल्मों में गाई जाती रही है। इस कहानी का उद्गम अरब में हुआ था और इसे फारसी और उर्दू साहित्य में भी महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। कहानी की पृष्ठभूमि। Laila का असली नाम Laila बिंत मेहदी था और Majnu का असली नाम कैस इब्न अल मुलाव्वह था। वे दोनों अरब के एक ही कबीले से थे और बचपन से ही एक दूसरे को जानते थे। उनकी प्रेम कहानी के बीज उनके बचपन में ही बोए गए थे। प्रेम का प्रारंभ। जब Laila और कैस जवान हुए तो उनके बीच का प्यार और भी गहरा हो गया। वे एक दूसरे के बिना जीने की कल्पना भी नहीं कर सकते थे। कैस Laila के प्रेम में इतना डूब चुका था कि उसने सामान्य जीवन जीना छोड़ दिया और अपनी हर सोच, हर भाव Laila के प्रति समर्पित कर दी। प्रेम में बाधाएं। Laila और कैस का प्यार अपने आप में ही पवित्र और अद्वितीय था, लेकिन उनके परिवारों ने इस प्यार को स्वीकार नहीं किया। Laila के पिता को यह प्रेम मंजूर नहीं था और उन्होंने Laila की शादी किसी और से तय कर दी। जब कैस को इस बात का पता चला तो वह पागल हो गया। उसे समाज ने Majnu का नाम दे दिया, जिसका मतलब होता है पागल। प्रेमी की हालत। Majnu ने Laila से बिछड़ने के बाद समाज से खुद को अलग कर लिया और रेगिस्तान में रहने लगा। उसने खाना पीना छोड़ दिया और Laila के नाम की रट लगाते हुए भटकता रहा। उसकी हालत इतनी खराब हो गई कि वह अपनी देखभाल भी नहीं कर पाता था। Laila की स्थिति। दूसरी ओर Laila भी Majnu से बिछड़ने के बाद अपने जीवन में खुश नहीं थी। उसकी शादी हो चुकी थी, लेकिन उसका मन Majnu के बिना किसी और के साथ नहीं लग सकता था। उसकी हालत भी धीरे धीरे खराब होती गई और वह बीमार पड़ गई। प्रेम का अंत। अंततः Laila की मृत्यु हो गई और Majnu ने यह सुनकर अपने प्राण त्याग दिए। कुछ कहानियों में यह बताया गया है कि Majnu Laila की कब्र के पास ही मरा और दोनों की आत्माएं हमेशा के लिए एक हो गईं। इस तरह उनका प्रेम अमर हो गया और उनकी कहानी सदियों तक लोगों के दिलों में जिंदा रही। कहानी का प्रभाव। laila majnu की कहानी प्रेम और समर्पण का प्रतीक है। यह कहानी दर्शाती है कि सच्चा प्यार किसी भी बाधा को पार कर सकता है और अंत में आत्माओं को एक कर सकता है। इस प्रेम कहानी ने साहित्य, संगीत और सिनेमा में एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त किया है और इसे अनेक भाषाओं में अनुवादित किया गया है। साहित्यिक महत्व। laila majnu की कहानी का साहित्यिक महत्व अद्वितीय है। फारसी कवि निजामी गंजवी ने इस कहानी को अपने महाकाव्य laila majnu में संजोया है, जो बारहवीं शताब्दी में लिखा गया था। इसके बाद यह कहानी विभिन्न रूपों में बार बार लिखी और सुनाई जाती रही है। उर्दू साहित्य में भी इस कहानी को कई कवियों ने अपने काव्य में स्थान दिया है।
आधुनिक संदर्भ। आज के दौर में भी Laila Majnu की कहानी प्रासंगिक है। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि सच्चा प्यार न तो समय की सीमाओं में बंधा होता है और न ही समाज के नियमों में। यह कहानी आज भी प्रेमियों को प्रेरित करती है और उन्हें यह विश्वास दिलाती है कि सच्चा प्यार हमेशा जीतेगा, चाहे परिस्थितियां कैसी भी हों। Laila Majnu की यह अमर प्रेम कहानी हमें यह भी सिखाती है कि प्रेम की सच्ची परिभाषा क्या होती है और कैसे एक सच्चा प्रेमी अपने प्रेम के लिए अपनी पूरी जिंदगी समर्पित कर सकता है।